बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक एवरीवन। आज हम लाए हैं आपके लिए बहुत ही मज़े की पुलाव की रेसिपी। इसके लिए हमें चाहिए तीन ग्लास चावल, दो टेबलस्पून अदरक पेस्ट, एक टेबलस्पून लहसुन का पाउडर। ये देखें, तीन, दो टेबलस्पून हमने लिए हैं। हमने अदरक को अपने को फ्रीज़ कर लिया था और मैंने दो टेबलस्पून के बराबर ले लिया ये हमारे थ्री क्यूब्स है। और एक टेबलस्पून हमने लेंगे लहसुन का पाउडर और दो अदद गाजरें हमने ले लिए, जिसको हमने जूलियन कट में कट लिए, काट लिए, जैसे कि हमने अपने फ्राइड राइस के लिए काटते हैं। हमने मोटा काटा है फ्राइड राइस के लिए तो हम बारीक काटते हैं और इसके साथ ही हमने लिए गोभी। जी हाँ फूल गोभी। आप तो आप कह रहे होंगे कि गोभी चावलों में, लेकिन बहुत ही यमी लगेगी। इसके साथ हमने लिया है एक आलू, जिसको हमने फ्रेंच फ्राइज़ की शेप में काट लिया, लेकिन थोड़ा मोटा। एक प्याली मटर, चार से पाँच अदद हरी मिर्चें। ये देखें कितनी फ्रेश है हमारी हरी मिर्च, वाह और दो अदद बड़ी प्याज मसाला बनाने के लिए। तो इसके साथ हमें चाहिए आधा कप ऑयल जो हमने अपनी कढ़ाई में डाल के हीट अप कर लिया है और इसमें हमने अपना प्याज डाल दिया है। बहुत मोटा प्याज नहीं काटना, बारीक प्याज काटना है। ये देखिए, हमने अपने प्याज को सुनहरा रंग होने तक फ्राई करना है और सब मुसलसल चमचा चलाते जाना है, क्योंकि अगर हम चमचा नहीं चलाएँगे तो हमारे प्याज का इवन कलर नहीं आएगा और कहीं से लाइट होगा और कहीं से जल जाएगा। इसलिए मुसलसल अपने चमचे को चलाते रहना है अपने प्याज में। ये देखिए, हमारा प्याज सुनहरा हो गया है। अब हम, हमने इसमें नमक डाल दिया है एक टीस्पून और इसके साथ ही हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है कि हमारा जो है ना प्याज जल ना जाए। एक ही टीस्पून हमने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, एक टीस्पून ज़ीरा साबुत, एक ही टीस्पून हमने गरम मसाला ऐड किया है और अपनी हरी मिर्चें डालकर उनको थोड़ा सा चला लिया है, तकरीबन एक मिनट। और इसके साथ ही हम अपनी सब्ज़ियाँ ऐड कर देंगे। ये देखें, माशाल्लाह से कितनी फ्रेश सब्ज़ियाँ हैं और कढ़ाई में जाके तो इनमें और भी जान पड़ गई है। तो इनको हम एक से दो मिनट चलाएंगे और इसमें अपना पानी ऐड कर देंगे। ये देखें मटर देखें माशाल्लाह से, ये देखें ये देखें हमने इसमें पानी ऐड कर देना है। तो हमारे पास तीन ग्लास चावल है तो हमने इसमें पाँच ग्लास पानी ऐड करना है, छः ग्लास ऐड नहीं करना। और इस स्टेज पर आप इसमें नमक एडजस्ट कर सकते हैं अपने चावलों में, ठीक है। वीडियो का एंड तक देखिएगा, मैं आपको एक सीक्रेट बताऊंगी खाने को टेस्टी बनाने का वीडियो के एंड में। तो अब हमने इसको पाँच मिनट पकने देना है। जब पानी में जोश आ जाएगा तो हम इसमें अपने चावल ऐड कर देंगे। तो हम अपने चावलों को, अपने चावलों के पानी को पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं, जोश आने देते हैं और फिर हम इसमें अपने चावल ऐड कर देंगे।
ये देखें, हमारे पानी को जोश आ गया है और अब अब हम इसमें अपने चावल ऐड कर रहे हैं। चावल ऐड करके हमने अच्छे से चला देना है और चूल्हा बहुत तेज़ नहीं करना। अगर हम चावल डालकर चूल्हा ज़्यादा तेज़ कर देंगे, बस मीडियम आंच रखनी है तो हमारे चावल ख़राब हो जाएंगे। तो ये देखें, जब ये स्टेज आ जाए तो हम चावलों को दम दे देंगे और इनको ये देखें, और दम के बाद हमारे चावल रेडी हैं। अब हम अपने चावलों को डिश आउट करेंगे। ये देखें, माशाल्लाह से कितने खूबसूरत खिले खिले हमारे चावल हैं। तो रायते के साथ और सैलड के साथ सर्व करें, इंजॉय करें, लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए और बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।